नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Cricket Kesari में। मैं हूं अभिनव। एक बार फिर Mumbai Indians के जादू देखने को हमें मिल रहा है। एलिमिनेटर में लखनऊ सुपर जायंट्स को चैंपियन की तरह हराया और फाइनल की रेस में एक कदम और आगे बढ़ा लिया है। रोहित की टीम ने बड़े भाई कृणाल पांड्या को तो हरा दिया है, लेकिन हमने अक्सर देखा है कि बड़े भाई को अगर चोट पहुंचे तो उसका बदला छोटा भाई लेता है और यहाँ रोहित का अगला मुकाबला कृणाल के छोटे भाई हार्दिक पांड्या की टीम के खिलाफ ही है और वो टीम एक चट्टान है जिसे हराना अपने आप में एक अचीवमेंट है। akash madhwal एक अनकैप्ड प्लेयर 5 रन देकर 5 विकेट लिए और Mumbai Indians को एक आसान जीत दिलाई। ipl इतिहास के ipl में यह बेस्ट बॉलिंग फिगर है किसी भी भारतीय द्वारा। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया Mumbai Indians ने और बोर्ड पर लगा दिए 20 ओवर में 182 रन। ये वही पिच था जिस पर एवरेज स्कोर 142 है और यहाँ 183 रन का टारगेट चेज करना माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने जैसा था। हालांकि लखनऊ इस टारगेट के आसपास भी नहीं पहुंच पाई और मात्र 101 रन पर ऑल आउट हो गई। इसी हार के साथ इस टीम का सफर यहां समाप्त हो चुका। वहीं Mumbai Indians की ना सिर्फ ये जीत है बल्कि आगे सामने वाली टीम को एक संदेश है। 26 तारीख को Gujarat Titans से होगा अब इस टीम का अगला मुकाबला। जो भी टीम जीतेगी वो खेलेगी फाइनल में चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ, जो पहले से ही गुजरात को हराकर फाइनल में एंट्री ले चुका है। अब यहां से सभी चैंपियन टीम इस tournament में अलाइव है। 4 बार की चैंपियन धोनी की चेन्नई सुपर किंग्स, 5 बार की चैंपियन रोहित की सेना और डिफेंडिंग चैंपियन हार्दिक की टाइटैनिक Gujarat Titans. क्वालिफायर 2 में अब दिखेंगे रोहित और हार्दिक। वो मुकाबला क्वालिफायर के साथ साथ एलिमिनेटर भी रहने वाला है, क्योंकि जो भी टीम हारेगी वो सीधे जाएगी अपने घर। तो यहाँ से 2 मुकाबले बचे हैं और फिर हमें मिलेगा ipl season 16 का चैंपियन। तो यहाँ से दोनों मुकाबले में होगी कांटे की टक्कर। फिलहाल क्रिकेट से जुड़ी ऐसी और भी अपडेट को जानने के लिए देखते रहिए Cricket Kesari. धन्यवाद।